तारिक भट्ट एक निराधार बातें करता है, उसका कोई आधार नहीं है, ब्लैकमेलर है और सनातन धर्म की छवि बिगाड़ने में ये लगा रहता है हर समय। हर समस्त लोगों को ये परेशान करता है, मुलाजिमों को भी परेशान करता है और ये ब्लैकमेल करता है, पैसे की डिमांड करता है और मेरे पर इसने अटैक भी करवाए बदमाशों से, मारने की धमकियां भी देता है। अब
मेरा सीधा सवाल आपसे ये है कि ये जो आश्रम है विश्व यतन योग आश्रम Katra, क्या इस समय वो आपके नाम पर है?
जिन्होंने कब्जा किया है उनके साथ मिलके, ये कोई गोपाल कृष्ण हैं यहाँ के और आश्रम की ज़मीन हड़प करना चाहते हैं, तो ये मिलके साजिश रचते हैं, बदनाम करने की कोशिश करते हैं। इनका कोई सिर पैर नहीं है, इनके जितने भी आरोप हैं वो सब झूठे हैं, निराधार हैं और ब्लैकमेल करने वाले।
आपने कहा कि वो इस ज़मीन पे मस्जिद बनाना चाहते हैं, इस बात पे कितनी सच्चाई है? नमस्कार, NH1 News में आपका स्वागत है और मैं हूं हिमांशु शर्मा। तारिक भट्ट जो एनसी के लीडर हैं और अपने आप को National Human Rights Development Council India के चेयरमैन बताते हैं, उन्होंने बड़े गंभीर आरोप विश्व यतन योगाश्रम Katra पे लगाए हैं। और अगर मैं बात करूं तो पर्टिकुलरली योगानंद जी जो हैं, जो इस आश्रम की देखरेख करते हैं, जो इस आश्रम को चलाते हैं, उन पे बड़े गंभीर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि योगानंद जी ने योगाश्रम की प्रॉपर्टी को हड़प लिया है। उन्होंने कहा कि धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी के देहांत के बाद हाईकोर्ट का ऑर्डर था कि इस प्रॉपर्टी को सरकार को सौंपा जाए, लेकिन योगानंद जी इन्होंने तहसील ऑफिसर्स के साथ मिलके, बिल्कुल उन्होंने ऐसा कहा कि तहसील ऑफिसर्स के साथ मिलके इस प्रॉपर्टी को अपने नाम करवा दिया। उन्होंने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि ये Katra के लोगों की प्रॉपर्टी है, जो एक करोड़ यात्री यहाँ हर साल आते हैं, उनके लिए यहाँ कुछ बनना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। और योगानंद जी इस प्रॉपर्टी पर बैठकर यहाँ का किराया भी ले रहे हैं और तरह तरह के ऐसे प्रचार कर रहे हैं जिससे सिर्फ योगानंद जी का फायदा हो रहा है। योगानंद जी, स्वागत है आपका NH1 News में।
धन्यवाद जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने सत्य को सामने लाने की कोशिश की है। तारिक भट्ट एक निराधार बातें करता है, उसका कोई आधार नहीं है, ब्लैकमेलर है और सनातन धर्म की छवि बिगाड़ने में ये लगा रहता है हर समय। हर समस्त लोगों को ये परेशान करता है, मुलाजिमों को भी परेशान करता है और ये ब्लैकमेल करता है, पैसे की डिमांड करता है। और मेरे पर इसने अटैक भी करवाए बदमाशों से, मारने की धमकियां भी देता है और आश्रम को बिना किसी आधार के ये बदनाम करने की कोशिश कोशिश करता है, सनातन धर्म को बदनाम करने की कोशिश है।
योगानंद जी, सबसे पहला मेरा सवाल जो रहेगा वो ये रहेगा कि उनका कहना है कि आपने ट्रस्ट की प्रॉपर्टी को अपने नाम करवा दिया है।
जी जी।
आप हमारे दर्शन दर्शकों को ये बताइए कि ये सच है या झूठ है?
ये बिल्कुल झूठ है, निराधार है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, इसकी बातों का कोई सिर पैर नहीं है और ये हमेशा उत्पात फैलाता रहता है और इस सत्य सनातन धर्म को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। इसका यहाँ से कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन उन्होंने साफ कहा कि उनके पास कागजात हैं। उन्होंने कहा कि जो धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी थे जिन्होंने इसकी स्थापना की, उनके देहांत के बाद सरकार, हाई कोर्ट ने ऑर्डर निकाला कि इस प्रॉपर्टी को सरकार को दिया जाए, लेकिन आप आए, आपने कोई झोल ऐसा किया कि प्रॉपर्टी आज आपके पास है, आप किराया ले रहे हैं यहाँ का, जो सीआरपी के कैंप यहाँ बने हुए हैं।
तो कोर्ट ने ये कभी नहीं कहा है, उनकी जजमेंट्स हमारे पास हैं और हमारे फेवर में हैं। स्वामी हरिभक्त चैतन्य जी महाराज इस आश्रम के संस्थापक हैं। लोगों ने उन्नीस सौ बावन में लोगों ने महाराज जी को जगह कुछ दान दी, कुछ खरीदी और उसके बाद उन्होंने ये विश्वयतन योग आश्रम एक संस्था बनाई लोगों के कल्याण के लिए, जहाँ से मानवता का विकास हो। और उन्नीस सौ बावन से जहाँ से लोगों का पूरे विश्व का विकास होता रहा है, लोगों को लाभ मिलता रहा है। और धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी उन्नीस सौ सत्तावन में महाराज जी के पास योग सीखने के लिए आए थे, तो उन्होंने ट्रस्ट बनाया, स्वामी हरिभक्त जी ने धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी को उसका मेंबर बनाया। तो सोल ट्रस्टी और सोल ओनर स्वामी हरिभक्त जी हैं। उन्होंने एक सप्तऋषि मंडल बनाया जिसमें सात ब्रह्मचारी ही इस आश्रम के मेंबर बन सकते हैं।
जी।
जो योग जानते हों, योग में जिन्होंने डिग्री हासिल की हो या योग कहीं से भी सीखा हो, अच्छी प्रकार जिन्होंने वेदों का अध्ययन किया हो, शास्त्रों का अध्ययन किया हो, जो मानवता के विकास के लिए काम कर सकें, तो ऐसे उन्होंने ब्रह्मचारियों का एक सप्तऋषि मंडल बनाया है। उन्होंने बनाया था उन्नीस सौ सत्तावन में ये बनाया था ये ट्रस्ट।
जिसमें योग, आयुर्वेद, ज्योतिष और वैदिक सत्कर्मों द्वारा सारे समाज का कल्याण किया जाए, धर्म का प्रचार प्रसार किया जाए। और धर्म किसको कहते हैं? धर्म कोई जाति संप्रदाय नहीं है। धर्म कहते हैं, शास्त्रों में लिखा है, परोपकारा पुण्याय पापाय परपीड़नम आत्मना प्रतिकूलानि परेशाना समाचरित। परोपकार से पुण्य बढ़ता है, परोपकार करने से दूसरा का, दूसरों का भला करने से पुण्य बढ़ता है और दूसरों को दुख देने से पाप बढ़ता है। और यो अपने को बुरा लगे ऐसा व्यवहार दूसरे से कभी नहीं करना चाहिए, ये धर्म का सार है। और इसमें योग सर्वोपरि है। योग के आठ अंग हैं जिससे मनुष्य का मानसिक, शारीरिक, आध्यात्मिक, सामाजिक हर प्रकार से कल्याण होता है। और ये शास्त्र
लेकिन लेकिन अगर अगर ये सब हुआ, हरिभक्त जी ने इसकी स्थापना की और फिर धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी आए, उन्होंने इसको आगे बढ़ाया, ट्रस्ट के नाम पर जगह जगह पे ज़मीनें खरीदी गई।
हाँ जी, हाँ जी,
सबसे बड़ी एग्जांपल हमारे पास है जो मानतलाई में अब जो आश्रम है उसको भारत सरकार इंटरनेशनल योगा सेंटर में बदल रही है।
जी जी।
तो उनका कहना है कि अगर सरकार ने उसको टेक ओवर कर लिया तो इसको टेक ओवर क्यों नहीं कर रही है?
ये विश्वयतन योग आश्रम की ज़मीन जो है, ये लोगों ने स्वामी हर हरिभक्त चैतन्य जी को योग और संस्कृति के प्रचार के लिए दी थी। योग विद्या, आयुर्वेद, ज्योतिष, जिसमें सारा जो लोगों के कल्याण के लिए कार्य किए जाते हैं। तो जो स्वामी जी के उनके व्यक्तिगत नाम पर ये ज़मीन थी, कुछ आश्रम के नाम पर भी खरीदी, पर स्वामी जी ही इसके ओनर थे, सोल ओनर थे और उन्होंने इसकी संस्थापना की। जो मानतलाई वाला आश्रम था वो अपर्णा आश्रम था, अलग सोसाइटी थी, अलग सोसाइटी वो उसके ब्रह्मचारी जी ने अलग वो बनाया था, धीरेन्द्र ब्रह्मचारी ने जी ने उसको अलग बनाया था।
धीरेन्द्र ब्रह्मचारी जी ने।
तो उनके देहांत के बाद वहाँ कोई सरकार ने वहाँ उसकी सुरक्षा के लिए फोर्स लगा दी। अब उसमें कोर्ट में केस चलते रहे। अब
मेरा सीधा सवाल आपसे ये है कि ये जो आश्रम है विश्व यतन योग आश्रम Katra, क्या इस समय वो आपके नाम पर है?
ये हाँ हाँ जी जी। नहीं, ये योगाश्रम के नाम पर ही है, क्योंकि ज़मीन चाहे पर्सनल नाम पर थी, पर इसका एक ट्रस्ट बनाया है, लोगों के भले के लिए बनाया है। इसमें ये सनातन धर्म की जितनी भी गतिविधियां हैं, आज भी इसको ट्रस्ट चला रहा है और बच्चे बड़े अच्छे ढंग से चला रहा है।
तो आज भी इसको ट्रस्ट ही चला रहा है। तो तारिक भट्ट साहब, ऐसी जो टिप्पणियां हैं, ऐसे जो इल्ज़ाम हैं आपके ऊपर और ख़ासकर ट्रस्ट के ऊपर, योगाश्रम के ऊपर क्यों लगा रहे हैं?
और पर ये कुछ ज़मीन हड़प करना चाहते हैं कुछ लोगों से मिलके।
यहाँ ये एक मस्जिद बनाना चाहते थे, कहते हैं मैं मस्जिद बनाऊंगा, तीन चार हिस्सेदार बने हुए थे और ये थोड़ी थोड़ी ज़मीन हम ले लेंगे। तो ये हमें प्रेशराइज़ करने के लिए, ये बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रेशराइज इसलिए कर रहे हैं कि हमें ये ज़मीन, ये कोई सात छः सात कनाल ज़मीन है हमारी शालीमार पार्क के सामने, तो कुछ लोगों ने अवैध कब्ज़ा किया है, ये उनके सहयोग सहयोग कर रहे हैं, उन्होंने इसको हायर किया है। और इसका काम, तारिक भट्ट का काम ही यही है कि ब्लैकमेल करना लोगों को, पैसे की डिमांड करना। अगर
आपने आपसे तारिक भट्ट तारिक भट्ट जी ने कोई पैसों की डिमांड की?
हाँ पैसों की डिमांड की कुछ लोगों ने मुझे बताया कि तारिक भट्ट वो बोलते हैं कि हमें तो दो लाख दे दो, चार लाख दे दो, तो मैं पीछे हट जाता हूँ, तो इसलिए अगर नहीं देंगे तो मैं इनको बदनाम करूँगा, मैं इस ज़मीन को हड़प कर जाऊँगा, मैं ये करूँगा वो करूँगा, ऐसे अनाप शनाप ये बोलते हैं इनका।
तारिक तारिक भट्ट ने यह भी कहा कि आपने आपने उनके ऊपर जानलेवा हमले भी करवाए।
नहीं, ऐसा कोई है ही नहीं। हमारा ये हमारा सनातन धर्म या हमारा जो ज्ञान है या जो गुरुओं ने विद्या दी है, तो हम कभी भी किसी भी परिस्थिति में शत्रु का भी बुरा नहीं सोचते और ना कभी ऐसा हुआ। ये सब निराधार है, झूठ है, ये सब बदनाम करने की इसकी साजिश है ताकि ये प्रेशर प्रेशराइज होकर हमें ये ज़मीन दे दें। हम ज़मीन
आप आपके ऊपर किस तरह का प्रेशर डाला जाता है ज़मीन को लेकर? क्या आपके ऊपर कभी कोई ऐसा हमला करवाया गया है?
ये इन्होंने तीन चार हमले करवाए और एक लास्ट में बाईस अक्टूबर को हमला करवाया इन्होंने, जानलेवा हमला दो हज़ार बाईस को इन्होंने हमला करवाया और बाई चांस मैं बाहर था तो मेरे आने तक इन्होंने यहाँ बड़ा उत्पात मचा रखा था, मुझे मारे।
22 अक्टूबर 2022 को। अच्छा, इधर इसी इसी जहाँ भी हम खड़े हैं यहीं पे हमला करवाया।
जहाँ यहीं हम अंदर घुस के हमला करवाया। वो हमने एफआईआर की, वो केस यहाँ कोर्ट में अभी है, जो जो अपराधी थे जिन्होंने ये किया, तो इन्हीं की साजिश थी और ये साजिश रचते रहते हैं। हमें कोर्ट जाने में भी डर लगता है और यहाँ अपना ये धर्म का प्रचार करने में भी ये डर रहता है कि कहीं ये हमला ना करवा दें अपने स्वार्थ के हेतु। कुछ यहाँ इनके वो जिन्होंने कब्जा किया है उनके साथ मिलके, ये कोई गोपाल कृष्ण हैं यहाँ के और आश्रम की ज़मीन हड़प करना चाहते हैं, तो ये मिलके साजिश रचते हैं, बदनाम करने की कोशिश करते हैं। इनका कोई सिर पैर नहीं है, इनके जितने भी आरोप हैं वो सब झूठे हैं, निराधार हैं और ब्लैकमेल करने वाले।
अब आपने आपने सुना कि तारिक भट्ट ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि कोर्ट का ऑर्डर था कि जो ज़मीन है वो सरकार को दी जाए, ये विश्व यतन योगाश्रम Katra की। लेकिन योगानंद जी ने साफ शब्दों में कहा है कि ऐसा कभी भी कोई ऑर्डर नहीं आया है और ये हरि भक्त जी के नाम पे कुछ ज़मीन है और कुछ ट्रस्ट की है और आज भी इसको ट्रस्ट ही चला रहा है। और जो इल्ज़ाम इन पर लगाए गए हैं तारिक भट्ट द्वारा, उन्होंने कहा कि योगानंद जी के नाम पर अब ये ज़मीन सारी हो गई है, इन्होंने तहसील के मुलाजिमों के साथ मिलकर ये सारी घटना को अंजाम दिया। लेकिन यहाँ पे योगानंद जी साफ शब्दों में कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, आज भी ये ट्रस्ट के नाम पे है, आज ही इस पूरे संस्थान को ट्रस्ट ही चला रहा है। योगानंद जी, क्या आपके पास सारे कागज हैं जो प्रूव कर सकें जो आप बोल रहे हैं?
बिल्कुल पूरे कागज़ हैं हमारे पास, कोर्ट के ऑर्डर हमारे पक्ष में हैं। ये जो बोल रहे हैं कि कोर्ट ने सरकार को सौंपा है, ऐसा कुछ नहीं है। ये एग्जीक्यूशन चली थी, उसको हमने चैलेंज किया था। वो स्वामी हरिभक्त जी के फेवर में, इस आश्रम के फेवर में वो डिसीजन हुआ है, हमारे फेवर में हुआ है, क्योंकि हम दिन रात जनता का भला करते हैं। यहाँ हज़ारों लोग आते हैं, योग सीखते हैं और ध्यान साधना करते हैं, गरीबों की यहाँ से मदद होती है।
अब जो किराया इस योगाश्रम को आता है, जो वो किसके अकाउंट में जाता है?
हम हम्म। जो ट्रस्ट के अकाउंट में आता है, क्योंकि ट्रस्ट बनाया है, क्योंकि महाराज जी के नाम जो ज़मीन थी उन्होंने ट्रस्ट बनाया और ट्रस्ट के नाम ही गतिविधियां होती हैं, तो हम ट्रस्ट के लिए ही समर्पित हैं, ट्रस्ट समाज सेवा के लिए समर्पित हैं। हमने घर बार छोड़ा हुआ है, त्याग किया हुआ है। और इन महामूर्खों को क्या पता है, ये मांस शराब और पापाचार करने वाले लोग हैं, मांसी शराबी हैं, मांसाहारी हैं, शराबी हैं। इनको योग का, धर्म का, सनातन का, परोपकार का क्या पता है? कुछ पता नहीं है। ये तो असुरों वाला व्यवहार करते हैं, जैसे रावण के टाइम में जब या कंस के।
अगर ये केस जो है वो कोर्ट में है तो क्या ज़रूरत है कि अब मीडिया में भी इसके बारे में बोला जा रहा है?
वो इसके लिए कि हर क्षेत्र में इनकी हार हुई है, क्योंकि ये सारा झूठ का सहारा लेके चल रहे हैं और सारे केसेस जो कोर्ट में हैं, अभी कुछ की जजमेंट्स हो गई हैं और कुछ की जजमेंट्स आने वाली हैं। तो ये सिर्फ वही इसको ज़मीन को हड़प करने के लिए ये किसी तरीके से बदनाम करके ये प्रेशर में आएँ और हमारे साथ समझौता करें। ये बार बार ये कहते हैं कि हमें ज़मीन दे दो, नहीं तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं, हम हर तरीके से आपकी बदनामी करेंगे, आपको मतलब मरवा देंगे, ऐसा इनका वो है। और इसके जो सबूत हैं वो हमारे पास हैं, तथ्य हैं सारे।
पूरे कागज़ भी हैं, एक्टिविटीज़ जो हम यहाँ करते हैं, योग की वगैरह सारी हैं और इनकी करतूतें जो हैं, काली करतूतें, उनका भी हमारे पास है और हज़ारों लोग इसकी साक्षी देने के लिए तैयार हैं, गवाही देने के लिए तैयार हैं। क्योंकि इसका काम ही यही है, ब्लैकमेल करना, पैसे लेना, यही रोज़गार बनाया हुआ है इन्होंने। और इसका इस यहाँ इस सनातन से क्या लेना देना है इसका? ना कोई इसने कोई ज़मीन डोनेट की है या इसका कोई हिस्सा हड़प किया है।
आपने कहा कि वो इस ज़मीन पे मस्जिद बनाना चाहते हैं, इस बात पे कितनी सच्चाई है?
हाँ जी। ये जनता जो है, जनता से पता चलता है, क्योंकि इन्होंने एडिशनल डीसी थे बाबू राम जी, उनसे मिलके यहाँ ये कब्ज़ा करने की कोशिश की थी। वो भी कोर्ट में केस चल रहा है, कोर्ट में वो भी उसका है, उनके खिलाफ इस, इस आश्रम में कब्ज़ा करने की कोशिश की थी।
इसी आश्रम में कब्जा करने की कोशिश।
आ, कई बार ये यहाँ आश्रम में आए भी आ, वो करने के लिए, जैसे लोगों से पता चलता है सारे समाज से, तो समाज जानता है सब कुछ कि ये कितने सच्चे हैं या हमारा क्या व्यवहार है। तो ये सब निराधार है, सिर्फ ये आश्रम की ज़मीन हड़प करने के लिए है।
चलिए, शुक्रिया शुक्रिया योगानंद जी।
धन्यवाद, धन्यवाद आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आपने सुना कि तारिक भट्ट के इंटरव्यू के बाद अब योगानंद जी भी सामने आए हैं एक्सक्लूसिवली NH1News पर, और इन्होंने अपनी सफाई भी दी है। इन्होंने कहा, वो कहते हैं मेरे नाम है आश्रम, तो मैं कह दूं कि मेरे नाम नहीं, ट्रस्ट के नाम पे है, किराया ट्रस्ट को जाता है। और इन्होंने साफ शब्दों में कहा कि इनको मारने की कोशिश भी की गई तीन चार बार। इन्होंने उल्लेख करते हुए कहा कि 22 अक्टूबर 2022 को ये हमला इसी आश्रम में शाम के समय हुआ, जब ये वहाँ पे मौजूद नहीं थे, और उन्होंने एफआईआर भी कराई। पैसे भी इनसे ऐंठने की कोशिश की तारिक भट्ट ने, इन्होंने साफ शब्दों में कहा इनको ब्लैकमेल करके। और इन्होंने एक बड़ा बयान देते हुए ये भी कहा कि पूर्व एडीसी बाबूराम जी के साथ मिलकर तारिक भट्ट ने यहाँ पे एक, एक पीस ऑफ लैंड को, एक ज़मीन के टुकड़े को कब्जाने की कोशिश की ताकि वो यहाँ पे मस्जिद बना सकें। अब क्या रूप लेता है आने वाले समय में ये आरोप प्रत्यारोप, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल ये सारे केसेस कोर्ट में हैं। अब आप मुझे दीजिए इजाजत, मैं हूं हिमांशु शर्मा, कैमरामैन प्रदीप सिंह के साथ श्री माता वैष्णो देवी Katra से।